Hello everyone, welcome to online prep. आप सभी स्टूडेंट्स की डिमांड आ रही थी कि सर ग्रेजुएशन में ये सब्जेक्ट है तो BEd में कौन सा सब्जेक्ट लें, या BEd में कौन सा सब्जेक्ट लेने से जॉब अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होती है। जो लोग BEd कर रहे हैं या करने जा रहे हैं या कर चुके हैं, उन सभी लोगों के लिए ये एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। आप सभी लोग देख सकते हैं, एक बार मैं क्विक प्रीव्यू दिखा दे रहा हूँ, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इसमें हम लोग ये भी जानेंगे स्कूल सब्जेक्ट क्या होता है, नॉन स्कूल सब्जेक्ट्स क्या होते हैं और इन कौन से सब्जेक्ट में ज़्यादा वैकेंसीज आती हैं, ज़्यादा सीट्स आती हैं। सबसे पहले ये जानने से पहले एक चीज़ आप लोग देख सकते हैं, टाइटल आज के वीडियो का, स्नातक में BEd में विषय संबंधित जानकारी जो कि शिक्षक बनने के लिए है जरूरी। आपको बता दें शिक्षक बनने के लिए तीन पोस्ट यूजुअली निकाली जाती हैं, प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल को छोड़कर। एक पहला होती है प्राइमरी, दूसरा जो है वो जूनियर हाई स्कूल टीजीटी और तीसरा जो है वो पीजीटी, जिसको आप लेक्चरर ग्रेड की जॉब कहते हैं। इसमें आप एक चीज़ ध्यान देंगे, ये सभी चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब हो, स्टेट गवर्नमेंट की जॉब हो, सब में यूजुअली इन्हीं तीन टाइप की पोस्ट आती हैं टीचर बनने के लिए। और सब में आप देख पाएंगे क्लास फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक प्राइमरी, जैसे कि नाम से ही आपको पता चल जा रहा है, यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन चाहिए होता है प्लस BEd या डीएलएड। लेकिन अभी इस पे विवाद है, अभी इस पे इसका मामला कोर्ट में है, तो अभी आप ये जान सकते हैं कि अभी जो पिछले साल तक जो वैकेंसी भर्ती हो रही थी उसमें ग्रेजुएशन प्लस BEd या डीएलएड है तो आप टीचर बन सकते हैं। जब आप प्राइमरी में टीचर बनते हैं तब आप किसी सब्जेक्ट स्पेसिफिक टीचर नहीं बनते हैं, मतलब आप टीचर की वैकेंसी या जब आती है आप अप्लाई करते हैं, टीचर बन जाते हैं। जब अपने स्कूल में जाएंगे, जो आपको कॉलेज मिल स्कूल मिलेगा वहाँ पे जिस सब्जेक्ट का टीचर जो नहीं रहेगा या आपको कोई भी सब्जेक्ट पढ़ाने को दिया जा सकता है, ये ध्यान दीजिए। दूसरे में जो है जिसको जूनियर हाई स्कूल और टीजीटी ग्रेड की जो जॉब होती है वो आपके सिक्स टू टेन तक की जॉब मिलती है। इसमें आपको सब्जेक्ट स्पेसिफिक होना पड़ता है, जो और जो गवर्नमेंट आपको रिक्रूट करती है वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक करती है। इसका मतलब हिंदी के टीचर, इंग्लिश के टीचर, यहीं पे आप कह पाएंगे कि हिंदी के टीचर हैं, इंग्लिश के टीचर हैं, मतलब सिक्स टू ट्वेल्थ भी कह पाएंगे। लेकिन अभी यहाँ पे देखेंगे लेक्चरर के लिए क्या होता है, यहाँ पे दो तीन चीज़ें जान लीजिए। सबसे पहले कि टीजीटी में आपको ग्रेजुएशन और जिस सब्जेक्ट का आपको टीचर बनना है वो आपके ग्रेजुएशन में वो सब्जेक्ट भी होना चाहिए, प्लस आपका BEd होना चाहिए, जो कि प्राइमरी में ये अनिवार्य नहीं है। प्राइमरी में आप किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन है, आपने BEd डीएलएड किया है तो अभी तक आपको जॉब प्राइमरी में लग जा रही थी या हो जा रही थी या आप एलिजिबल थे। टीजीटी में क्या होता है कि आपको ग्रेजुएशन भी होना चाहिए, ग्रेजुएशन के साथ BEd तो होंगे ही, और जिस सब्जेक्ट में आप ग्रेजुएशन है उसी सब्जेक्ट में आपका पीजी भी होना चाहिए, मतलब एमए, एमएससी, एमकॉम या और भी एमटेक जैसे कोर्सेज की डिग्री होनी चाहिए।
लेकिन हम लोग जूनियर हाई स्कूल की बात करेंगे, जूनियर हाई स्कूल और टीजीटी की बात करेंगे, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की बात करेंगे। तो जब आपका ये जो स्कूल सब्जेक्ट है, मतलब जब आपकी ग्रेजुएशन में ये सब्जेक्ट होंगे तभी आप इन सब्जेक्ट को बीएड में ले पाएंगे और तभी आप यहाँ पे टीचर बन पाएंगे। तो ये वो सब्जेक्ट हैं जो कि अगर ये नहीं रहते हैं तो बाकी और इसके अलावा जो सब्जेक्ट होंगे उसको भी हम लोग देख लेंगे, तो उसमें जॉब की अपॉर्चुनिटी जो होती है वो घट जाती है। सबसे पहले आप देखेंगे अगर आपके ग्रेजुएशन में इंग्लिश है तो बहुत अच्छा है, इसमें मैक्सिमम जॉब मैक्सिमम पोस्ट आती हैं। हिंदी में भी मैक्सिमम आती हैं, गणित मैथ्स में, सामाजिक विज्ञान सोशल स्टडीज़ में। सामाजिक विज्ञान में कौन-कौन से सब्जेक्ट आते हैं इसको भी ध्यान रखेंगे। अगर आपका ग्रेजुएशन में इतिहास है, राजनीति शास्त्र है या अर्थशास्त्र है या भूगोल है, ये चार सब्जेक्ट हैं, तभी आप सोशल स्टडीज़ या सामाजिक विज्ञान के टीचर बन सकते हैं। अदरवाइज अगर आपका जैसे समाज शास्त्र है तो आप टीचर नहीं बन सकते हैं क्लास सिक्स टू एट्थ के लिए। उसके बाद शारीरिक शिक्षा, ये तो बहुत कम पोस्ट आती है इस पर। विज्ञान की सबसे ज़्यादा पोस्ट आती है। विज्ञान का मतलब ग्रेजुएशन में आपका आप, आप फिजिक्स और केमिस्ट्री होना चाहिए। हम लोग अगली वीडियो में subject combination की भी बात कर लेंगे, बस यहाँ पे हम लोग ये देख ले रहे हैं। गृह विज्ञान है तब आप क्लास सिक्स से लेकर हाई स्कूल तक के लिए आप टीचर बन सकते हैं और मैक्सिमम जॉब भी आती है। कला आर्ट्स मतलब ये फाइन आर्ट्स की बात हो रही है यहाँ पे। उसके बाद संगीत गायन, जीव विज्ञान और उर्दू, ये टोटल बारह सब्जेक्ट हैं जिसको स्कूल सब्जेक्ट कहा जाता है। मतलब अगर आप स्कूल सब्जेक्ट से किए रहते हैं ग्रेजुएशन तो आपको जॉब, मतलब आप सोच लीजिए कि आप प्राइमरी के तो टीचर बन भी सकते हैं, साथ ही साथ आप सिक्स टू टेंथ क्लास के भी टीचर बन सकते हैं और उसके बाद अगर आपने उसी सब्जेक्ट से पीजी भी कर लिया तो आप इलेवन टू ट्वेल्थ के लिए बन सकते हैं। और अगर आपका नहीं है सब्जेक्ट तो क्या हो सकता है अगर नहीं है, जैसे आपने ग्रेजुएशन में दर्शन शास्त्र पढ़ा हो, मनोविज्ञान पढ़ा हो, समाज शास्त्र पढ़ा हो, शिक्षा शास्त्र, साइंस शास्त्र, मानव शास्त्र या सामाजिक कार्य, या कोई ऐसी डिग्री जैसे बीबीए, बीटेक, अगर आप ऐसी डिग्री करके बीएड करेंगे तो आपको ये फायदा नहीं मिलेगा। आप सिर्फ और सिर्फ या तो प्राइमरी या तो पीजीटी में भी नहीं हो पाएंगे, क्योंकि पीजीटी में भी सब्जेक्ट स्पेसिफिक फिर उसमें एमटेक करना पड़ेगा। तो होता क्या है कि जो लोग कोई और कोर्स करके आते हैं बीएड करने तो उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटी कम हो जाती है। अभी तक प्राइमरी में हो रहा था, फ्यूचर में क्या होगा अभी उस पर आना, आप कह सकते हैं कि उसका अभी डिसीजन भी आना बाकी है और उस पर गाइडलाइन भी बनना अभी बाकी है। तो ये थी जानकारी। जिनका भी ग्रेजुएशन में जो सब्जेक्ट है, अगर इनमें से जो भी है, ये सात सब्जेक्ट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शारीरिक शिक्षा को हटा दें तो ऊपर के सात सब्जेक्ट जो होते हैं इसमें सबसे ज़्यादा पोस्ट आती हैं। अगर आपका ग्रेजुएशन इन सब्जेक्ट से है तो आप आपके अपने को सिक्योर मान सकते हैं और आपके लिए बीएड ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। और जब आप बीएड करेंगे तो बीएड में आपको दो सब्जेक्ट लेना होता है, थर्ड सेमेस्टर में या सेकेंड ईयर में, जैसा सिलेबस हो आपका। तो वहाँ पे आप एक सब्जेक्ट पहला जो रखेंगे वो आप अपना ग्रेजुएशन का रखेंगे जो आपके ग्रेजुएशन में है, और दूसरा हो सकता है मैच ना करे तो कोई लैंग्वेज रख लेंगे।
ये आप ध्यान रखेंगे, ये दो चीज़ें ध्यान रखेंगे तो आपको फ्यूचर में टीचर बनने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। अदरवाइज आपको प्रॉब्लम फेस करनी होगी, भले ही आप बीएड के बाद UPTET, CTET सब कुछ क्वालिफाई होंगे, लेकिन आपकी ग्रेजुएशन में वो सब्जेक्ट ना होने की वजह से आप क्लास सिक्स से लेकर टेंथ तक के टीचर नहीं बन पाएंगे। तो ये थी जानकारी आज की। I hope आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन समझ में आई होगी। अगली वीडियो में हम लोग देखेंगे कि subject combination क्या होता है और क्यों ज़रूरी है subject combination आपके टीचिंग की जॉब के लिए, जो कि इसी से रिलेटेड है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.